आपके स्टॉप लॉस को ट्रिगर कराकर आपको कर देता है दुखी, और आप स्टॉप लॉस खा के आ जाते हैं बाहर, लेकिन कुछ दिनों के बाद ये रॉकेट की तरह ऊपर जाता है। दोस्तों नमस्कार, कैसे हैं आप सब? मैं Bharat Jhunjhunwala आप सबका स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल पे। फ्रेंड्स, लास्ट वीक हम लोगों ने एक video रिलीज की थी जहां पर हम लोगों ने आपके साथ डिस्कस किया था कि किस तरह से आप जो है smart money footprints पहचान सको और किस तरह से आप उनके साथ पोजीशन ले सको या उनके पीछे पीछे पोजीशन ले सको। आज हम एक और बहुत बहुत इंटरेस्टिंग टॉपिक डिस्कस करने जा रहे हैं जो कि Smart Money का ही गेम है, जो कि Smart Money की करतूत होती है, वो होती है false breakout and fake out. अब आप सोच रहे होंगे कि फॉल्स ब्रेकआउट और फेकआउट ये दोनों तो सेम है, राइट? नहीं, ये सेम नहीं है। ये भी बहुत बड़ी गलती हम करते हैं कि इन दोनों को सेम मानते हैं। ये दोनों अलग-अलग चीजें हैं और दोनों को ट्रेड करने का तरीका बहुत अलग है। खासकर फेकआउट जो है एक बहुत हाई प्रोबेबिलिटी trading सिग्नल होता है, एक बहुत हाई प्रोबेबिलिटी trading सेटअप होता है। तो आज के एपिसोड में पहले हम आपके साथ डिस्कस करेंगे फॉल्स ब्रेकआउट क्या होता है और उसको आप कैसे ट्रेड कर सकते हो। फिर हम डिस्कस करेंगे कि फेकआउट क्या होता है और उसको आप कैसे ट्रेड कर सकते हो चार्ट पे। तो बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला है आज का एपिसोड, जरूर से देखिए। और अभी तक चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियोस को शेयर भी कर दीजिए जल्दी से अपने दोस्तों के साथ। तो सबसे पहले हम ये समझते हैं कि फॉल्स ब्रेकआउट, भाई फॉल्स ब्रेकआउट होता क्या है। जनरली अब आप नाम से ही समझ गए होंगे, फॉल्स मतलब झूठा और ब्रेकआउट मतलब कि यहां से झूठी ब्रेकआउट कैसे होंगी। तो यहां पर देखिए, सबसे पहले हम ये समझते हैं कि ब्रेकआउट होता कहां से है। अगर हम ब्रेकआउट की बात कर रहे हैं तो ब्रेकआउट होता कहां से है? कोई भी कंसोलिडेशन एरिया से, राइट? कोई भी कंसोलिडेशन एरिया से ब्रेकआउट होता है। तो किसी भी एरिया में जहां पर प्राइस कंसोलिडेट कर रही है वहां से ब्रेकआउट होगा। कंसोलिडेशन मतलब कि हम प्राइस पैटर्न्स की बात करते हैं। तो प्राइस पैटर्न क्या होता है? जैसे कि अगर आप देखो रेक्टेंगल है, ट्रायंगल है, हेड एंड शोल्डर है, फ्लैग है, ये सब प्राइस पैटर्न्स होते हैं। तो प्राइस पैटर्न से जनरली प्राइस ब्रेकआउट होती है और फिर हम उसको ट्रेड करते हैं। लेकिन आप समझो कि प्राइस ये इस तरह से ऊपर जा रही है और ये एक फ्लैग टाइप का प्राइस जो है पैटर्न यहाँ बना रही है। आपको प्राइस फ्लैग, प्राइस में एक फ्लैग बनता हुआ दिखाई दे रहा है और इस तरह से ये जो प्राइस फ्लैग से ब्रेकआउट होता है। तो जनरली हमारा क्या होता है कि हम इस ब्रेकआउट पे जो है वो ट्रेड लेंगे।
लेकिन आप जरा समझो कि यहाँ पर ये कंटिन्यू नहीं होकर प्राइस अगर वापस नीचे इस तरह से आए तो ये क्या होता है, इसे हम क्या बोलते हैं, इसे हम फॉल्स ब्रेकआउट बोलते हैं। मतलब कि ब्रेकआउट तो हुआ लेकिन झूठा ब्रेकआउट हुआ, फॉल्स ब्रेकआउट। आपको इसने फॉल्स ब्रेकआउट कर दिया, ये ब्रेकआउट जो है झूठा ब्रेकआउट है। और क्या होता है जनरली हमारा यहाँ पर स्टॉप लॉस ट्रिगर हो जाता है और हम स्टॉप लॉस लेकर बाहर हो जाते हैं। तो बेसिकली यही डेफिनेशन होता है फॉल्स ब्रेकआउट का। तो फॉल्स ब्रेकआउट मतलब कि कोई भी पैटर्न से जब प्राइस ब्रेकआउट होती है तो वो ब्रेकआउट सक्सेसफुल नहीं होती है और प्राइस जो है वापस उसी पैटर्न के अंदर या उस पैटर्न को तोड़कर नीचे के तरफ या ऊपर के तरफ कहीं पर भी चली जाती है। तो यहां पर इस केस में क्या हुआ, प्राइस जो है एक ब्रेकआउट देती है, ये ब्रेकआउट कंटिन्यू नहीं करती है और इस पैटर्न को प्राइस जो है पैटर्न को तोड़ के नीचे आ गई। तो अब ये कुछ और ही बनाएगी, है ना। अब यहां पर ये हो सकता है कि इस तरह से ये एक डिस्ट्रीब्यूशन जोन बना दे, राइट। तो ये फ्लैग जो आपको दिखाई दे रहा था अचानक में ये आपको डिस्ट्रीब्यूशन दिखाई देने लग जाएगा, वो बात की बात है। लेकिन जो मेन हम लोगों को फोकस करना है वो है ये फॉल्स ब्रेकआउट। तो यहाँ पर देखो, जैसे कि मैंने एक पैटर्न बनाया है, ये एक्यूमुलेशन पैटर्न बनाया है, यहाँ पर ये ब्रेकआउट होता है और ब्रेकआउट सस्टेन नहीं करता है और प्राइस जो है वापस इस ब्रेकआउट के अंदर या पैटर्न के अंदर गिर जाता है। इसे हम फॉल्स ब्रेकआउट करते हैं। और जनरली हमारा ट्रेड यहाँ जो हम ब्रेकआउट ट्रेड लेते हैं इधर में ही लेते हैं ब्रेकआउट ट्रेड, तो हमारा स्टॉप लॉस जो है वो यहाँ हिट हो जाता है। अब यहाँ पर आप देखो, मैं आपको सीधे चार्ट पे दिखाता हूं कि किस तरह से ब्रेकआउट हो सकता है और किस तरह से वो ब्रेकआउट जो है वो फेल हो सकता है, राइट। अब यहां पर आप देखोगे कि ये एक चार्ट मैंने बनाया है, यहां पर देखो ये सपोर्ट है, है ना, ये सपोर्ट है, प्राइस यहां पर रुकी है, प्राइस यहां पर आती है, वापस यहां पर रुकती है। तो ये आपको क्या हो गया, ये आपका सपोर्ट हो गया। सपोर्ट मतलब कि यहां पर बायर्स हैं, किसी ने तो प्राइस रोक रखा है, है ना, तो यहां पर बायर्स जो हैं वो ऑलरेडी मौजूद है। अब आप इस कैंडल को देखो और ये कैंडल ऐसा बनने के पहले कैसा हुआ होगा ड्यूरिंग द डे, इस तरह से हुआ होगा, इस तरह से हुआ होगा। तो आप बोलोगे सर ये तो ब्रेकआउट नहीं है। अरे महाराज ये तो ब्रेकआउट ही है। यहां पर ये देखो प्राइस जो है सपोर्ट पे कंसोलिडेट कर रही थी, फिर ड्यूरिंग द डे इस तरह का कैंडल बना तो ये कंसोलिडेशन से प्राइस जो है वो ब्रेकआउट हो गई। आपको ये डेफिनेशन नहीं पता है ब्रेकआउट का क्या, ये ब्रेकआउट ही है, राइट। तो यहां से प्राइस ब्रेकआउट हो गई। अब ब्रेकआउट हो गई तो यहां पर तो ऑलरेडी बायर्स थे, इसीलिए यहां पर डिमांड था, बायर्स थे, इसीलिए जो प्राइस है यहां रुक रही थी। ये ब्रेकआउट होने के बाद क्या होंगे, और बायर्स आ जाएंगे। भाई बहुत जो देख रहे होंगे कि सपोर्ट पे अब तो सपोर्ट से प्राइस मूव हो चुकी है और ये कंसोलिडेशन एरिया से प्राइस ब्रेक होकर ऊपर जा रही है, तो और बायर्स आ जाएंगे। फिर क्या होता है, जो Smart Money बैठा हुआ है या जो बड़ा पैसा वाला बैठा हुआ है वो बोलता है कि नहीं यार अपने को है ना इसमें प्रॉफिट बुक करना है। तो अब उसको अगर प्रॉफिट बुक करना है तो ये बड़े प्लेयर को तो सेल करना है, और जब वो बड़ा प्लेयर सेलर है तो उसको तो बायर चाहिए। तो यहां पर बायर्स लाने के लिए ये आर्टिफिशियल ब्रेकआउट होता है। अब ड्यूरिंग द डे क्या होता है, प्राइस जो है जो एडवांस हुआ था वो प्राइस यहाँ पर देखो वापस जो है अपनी एडवांस को खो देती है और वो सपोर्ट के नीचे, भाई ये देखिए ये, ये पूरा बॉक्स था, अब ये सपोर्ट के नीचे चली जाती है। जैसे ये सपोर्ट के नीचे जाती है, ये भाई बायर जो था, जो यहाँ पर बाई करके रखा था, वो तो सेलर में कन्वर्ट हो जाएगा, तो वो निकलेगा कि भाई सपोर्ट टूट गया। ये जो ब्रेकआउट पे बाई किए थे जिन लोगों ने, वो भी निकलेंगे, वो भी सेलर बन जाएंगे, और यहाँ पर ऑलरेडी एक बड़ा सेलर तो मौजूद ही है। तो इसीलिए ये जो Failed Breakout हुआ उसका इम्प्लीकेशन आप देखो, फॉलोइंग सेशंस में बड़े-बड़े कैंडल्स जो है आपको दिखने लग जाएंगे और सेलर जुड़ेंगे और लोग बेचेंगे और फाइनली प्राइस जो है एक स्ट्रॉन्ग डिप लेगा। तो Failed Breakout एक बहुत हाई प्रोबेबिलिटी सेटअप होता है। तो अगर ये Failed Breakout सक्सेसफुल नहीं होता है, लाइक अगर ब्रेकआउट सक्सेसफुल नहीं होता है, तो आप उसका काउंटर ट्रेड भी ले सकते हो। थोड़ा सा एडवांस कॉन्सेप्ट है, छोटी क्वांटिटी में प्रैक्टिस करना, लेकिन ये बहुत ही एडवांस और बहुत ही यूजफुल कॉन्सेप्ट है। तो ब्रेकआउट अगर फेल हो रहा है तो आप उस ब्रेकआउट का काउंटर ट्रेड ले सकते हो। कहां लोगे आप? इसके नीचे अपना एंट्री बनाओगे और इस कैंडल के ऊपर आपका एसएल रहेगा। और बहुत ही छोटे समय में, बहुत ही छोटे समय में ये ब्रेकआउट फेलियर आपको अच्छा प्रॉफिट देके जाएगा। तो ब्रेकआउट फेलियर का trade is a very very important trade. अब देखिए यहां पर कंटिन्यूएशन ट्रेड में भी आपको ब्रेकआउट मिलता है, ब्रेकआउट फेलियर मिलता है। देखो ध्यान से समझो और आप समझो ना कि क्या कर रहा है ये, कौन करेगा, Smart Money करेगा। इस तरह से जो आपको शेकआउट करेगा, ये हायर हाइज और या हम बोल सकते हैं हायर टॉप्स हायर बॉटम्स का फॉर्मेशन बन रहा है, है ना। आप देखो ये higher top higher bottom higher top higher bottom का फॉर्मेशन बन रहा है। तो अपने को तो पता ही है कि भैया ये अप ट्रेंड में है, है ना, हायर टॉप हायर बॉटम। और अपने क्या देख रहे हैं कि जैसे जब जब ये करेक्ट करता है तो यहां पर बाइंग आती है, जब जब ये करेक्ट करता है यहां पर बाइंग आती है। तो अब हम क्या करेंगे, जब जब ये करेक्ट किया यहां पर बाइंग आई, तो अब हम लोगों ने दो बार तो इसको दूर से ऑब्जर्व कर लिया कि यहां पर बाइंग आ रही, यहां बाइंग आ रही। तीसरी बार जब ये यहां पर आता है तो हम क्या करते हैं, हम बाई कर लेते हैं, हम बाई कर लेते हैं।
अब जो Smart Money है वो बोल रहा है कि अरे बेटा इतनी मेहनत से तो यहां से यहां तक तो मैंने पहुंचाया, अब उसको पता लगा कि ये स्टॉक में कोई अच्छा स्कोप और बन रहा है और यहां से स्टॉक जो है वो और अच्छा मूवमेंट कर सकता है। तो अब उसको क्या चाहिए, उसको इस लेवल पे उसको भी खरीदना है, उसको इस लेवल पे खरीदना है। तो उसको इस लेवल पे खरीदने के लिए एक बायर के काउंटर में एक सेलर होना जरूरी है, है ना, एक बायर के काउंटर में एक सेलर होना जरूरी है। तो अब वो यहां पर सेलर जो है पैदा करेगा। कैसे पैदा करेगा? ये जो बायर है जिसने यहां पर खरीदा, या ये जो भैया है जिसने यहां खरीद लिया, या ये जो भैया है जिसने थोड़ा सा यहां पर खरीदा, वो यहां पर देखेगा कि फाइनली इस कैंडल से, ध्यान से देखिए इस कैंडल को, इस कैंडल ने प्रीवियस स्विंग को तोड़ दिया, एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट को तोड़ दिया, राइट। तो अब यहां पर जो बंदा है वो क्या करेगा, अपनी पोजीशन सेल करेगा, सेलर बन जाएगा। एडिशनली, एडिशनली इसे डाउनवर्ड ब्रेकआउट समझकर सेलर्स और आ जाएंगे, और सेलर्स आ जाएंगे, और यहां पर ये जो बंदा बैठा है इसका काम हो गया, वो यहां पर अपना बड़ा बाय ऑर्डर पुट कर देगा। और यहां पर देखिए ये जो है यहां पर शेकआउट करके वापस ऊपर की तरफ मूव कर जाता है। तो आपको क्या किया, आपकी पोजीशन से शेकआउट किया और उसके बाद फाइनली देखिए प्राइस जो है वापस ऊपर की तरफ मूव हो जाती है। हाँ देखिए यहां पर आप पूछो कि ट्रेड कैसे लिया जाए, यहां पर ट्रेड लेना थोड़ा सा फिजिबल नहीं होगा क्योंकि यहां पर ये जो रिस्क रिवॉर्ड रेशियो है वो थोड़ा सा खराब है। लेकिन अगर कोई छोटा कैंडल होता जो कि इस तरह से कुछ ऐसा बनता छोटा कैंडल, तो आप आराम से ट्रेड ले सकते थे। मेरा, मेरा ये चार्ट दिखाने का तात्पर्य ये है कि आपका कॉन्सेप्ट जो है वो ब्रेकआउट फेलियर का जो है वो क्लियर होना चाहिए। तो यहां पर देखिए डाउन साइड में ब्रेकआउट कराया इसने, भाई इसने अब तो डाउन साइड में ब्रेकआउट कराया, सपोर्ट को ब्रेकआउट कराया, सपोर्ट को ब्रेकआउट कराया, डाउन साइड में ब्रेकआउट कराया, तो भाई सेलर्स जिन्होंने यहां पर खरीदा तो घबरा गए, वो तो सेलर बन जाएंगे और फिर नए सेलर भी आ जाएंगे। अब जो उसको खरीदना है, बस ये जो बंदा जो यहाँ बैठा हुआ बड़ा मनी, वो अपनी बाई ऑर्डर यहाँ पंच करेगा और फाइनली प्राइस जो है ऊपर की तरफ से। दिस इज कॉल्ड ये फॉल्स ब्रेकआउट, फॉल्स ब्रेकआउट हो गया। ये हायर टॉप्स हायर बॉटम का सीक्वेंस से फॉल्स ब्रेकआउट हो गया, ये डाउ थ्योरी के हिसाब से फॉल्स ब्रेकआउट हो गई। तो this is an false breakout और इस तरह से प्राइस को जो है वो मैनिपुलेट किया जा सकता है। अब यहां पर देखिए how to trade false breakout, ये तो मैंने आपको बता दिया। चलिए फॉर्मली भी देख लेते हैं कि हम फॉल्स ब्रेकआउट को कैसे ट्रेड करेंगे।
समय सबसे पहले सबसे पहले देखिए, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट चीज ये है कि हम लोगों को ये देखना है कि जब फॉल्स ब्रेकआउट हो रहा है उस समय मार्केट कंडीशंस क्या है। देखिए फॉल्स ब्रेकआउट जो है वो साइडवेज मार्केट में भी हो सकती है। देखिए ऐसे जो साइडवेज मार्केट चल रहा है, है ना, तो इसमें इस तरह से भी फॉल्स ब्रेकआउट हो सकती है साइडवेज मार्केट में। दूसरा फॉल्स ब्रेकआउट हो सकती है ट्रेंडेड मार्केट में। ये जो ट्रेंडिंग मार्केट है इसमें भी जो है इस तरह से फॉल्स ब्रेकआउट हो सकती है। तो हम ये बोल रहे हैं कि अगर हम अपने ट्रेड्स को प्रिवेलिंग ट्रेंड के साथ ले, प्रिवेलिंग ट्रेंड के साथ ले, मतलब कि आप समझो ये प्राइस ऊपर की तरफ गई और यहां फ्लैग बनाती है और अब प्राइस जो है वो इस तरह से ऊपर की तरफ, इस तरह से ऊपर की तरफ जाती है। यहां पर देखिए प्रिवेलिंग ट्रेंड में ये डाउन, जो डाउनवर्ड फॉल्स ब्रेकआउट हुआ, अगर हम प्रिवेलिंग ट्रेंड में ले, ये अप ट्रेंड है, अगर हम प्रिवेलिंग ट्रेंड में ले तो सबसे बेसी हमें बेनिफिट होगा। Trading false breakout in an prevailing trend is most effective approach. देखिए हम ये चीज को बहुत हाई टाइम मिस करते हैं, बहुत हाई टाइम मिस करते हैं, क्योंकि एग्जिस्टिंग ट्रेंड में ही बहुत सारी बदमाशियां होती हैं, स्मार्ट मनी करती हैं, और हम एग्जिस्टिंग ट्रेंड में ही फॉल्स ब्रेकआउट पे ट्रैप होते हैं। तो अगर हम एग्जिस्टिंग ट्रेंड में ही अगर इसको पकड़ने की कोशिश करें तो सबसे ज्यादा और सबसे इंपॉर्टेंट फायदा हमें होता है। जैसे मैंने आपको कहा कि साइकोलॉजी, सबसे पहले कोई भी चीज को डिस्कस करने से पहले हमें साइकोलॉजी समझनी है कि साइकोलॉजी क्या होता है फॉल्स ब्रेकआउट। मैंने आपके साथ साइकोलॉजी डिस्कस कर ही दिया कि बायर सेलर्स का क्या केमिस्ट्री है, ये आपके साथ मैंने ऑलरेडी डिस्कस कर दिया। तो यहां पर देखिए ये एग्जिस्टिंग ट्रेंड है, डाउन ट्रेंड है, एग्जिस्टिंग डाउन ट्रेंड। आप देखो lower top lower bottom lower top lower bottom बन रहा है। प्राइस जो है भाई ये लोअर टॉप लोअर बॉटम बनाती है। अब हम रेडी रहते हैं और हम देखते हैं कि भाई यहां पर this is an important swing point, this is an important swing point. Price यहां से ऊपर गई, इस इंपॉर्टेंट स्विंग पॉइंट को तोड़ती है और फिर इस इंपॉर्टेंट स्विंग पॉइंट के ऊपर आती है। जैसे ही ये प्राइस इस स्विंग पॉइंट के ऊपर आती है, मार्केट में हो हल्ला शुरू हो जाता है कि इसमें आ गया ब्रेकआउट। अच्छा, ये ब्रेकआउट जो है वो क्या होता है, किस वजह से आता है? ये मीडिया के वजह से ज्यादातर आता है। ये जो ब्रेकआउट है ये मीडिया फ्यूल्ड ब्रेकआउट है।
आप देखोगे टीवी पे कोई सूट बूट पे कन्हैया लोग आती हैं आपके बैंड बजाने, मस्त सूट बूट पहन के आए और अपनी जो है सराटेदार इंग्लिश में और बहुत सारे कंफ्यूजिंग जार्गन्स बोलकर कि इसमें ये हो गया, इसमें ये हो गया, ये हो गया, इसमें management capacity, production capacity, OPM, LPM, DPM, TPM, LPM, TMC, BJP, क्या क्या बोलेंगे और आपको बोलेंगे भाई ये जो बंदा बोल रहा है ना इंटेलेक्चुअल है, बहुत इंटेलेक्चुअल है, ये बोल रहा है तो ये पक्का ऊपर जाएगा। बस आप सोचते हैं, आप सोचते हैं कि ये जो बंदा बोल रहा है इसका मतलब ये स्टॉक पक्का ऊपर जाएगा। भाई ये एमेचर बाइंग है और ये प्रो सेलिंग है। फिर ये बंदे के बोलने के बाद आप ये चीज नोटिस करना टीवी पे, ये बंदा ने अपना ज्ञान दिया, उसके तुरंत बाद कौन आती है? हमारी सुंदर कन्या, और वो बहुत प्यार से मुस्कुरा कर आपको बोलती है कि अभी अभी इन्होंने बताया कि ये स्टॉक बहुत ऊपर से जाएगा, टेक्निकली बहुत अच्छा लग रहा है और मुझे भी ये इस चीज़ में कन्विक्शन आ रहा है कि ये स्टॉक ऊपर की तरफ जाएगा, तो अगर आप अपनी पोजीशन बनाना चाहते हो तो आप यहाँ पर अपनी पोजीशन बना सकते हैं। और वो देखकर आपका दिल पिघल जाता है और आप क्या होते हैं, यहाँ पर हो जाते हो ट्रैप, जो कि होता है फॉल्स ब्रेकआउट में। और उसके बाद ये जो बिग बॉस है ना, बिग बॉस, ये शुरू करता है अपना सेलिंग वाला काम और प्राइस जो है नीचे की तरफ जाता है। तो ये होता है breakout trap, breakout trap. और ये बहुत ऑब्वियस है, आपके साथ हुआ है, झूठ मत बोलना, टीवी पे देख के ट्रेड किए हो तो आपके साथ हुआ है, है ना। तो आइए अब इसको चार्ट पे देखते हैं कि चार्ट पे क्या होता है। देखिए बहुत बहुत एकदम आप समझने की कोशिश करिए, और ये चार्ट जो है ना सब एक्चुअल चार्ट है, ये मेरे बनाए हुए चार्ट नहीं है। देखिए डॉक्टर रेड्डी का डेली चार्ट है ये। यहां पर देखो क्या हुआ, प्राइस सपोर्ट पे थी, सपोर्ट से प्राइस आती है और ये ब्रेकआउट करती है और वापस घूमकर ये इस लेवल के ऊपर आती है। बस अब हम तो रेडी कि ये तो वापस breakout, look at the volumes, बहुत जबरदस्त वॉल्यूम के साथ हम तो एकदम रेडी है कि भाई वापस सपोर्ट लेवल के ऊपर आ गया, अच्छे वॉल्यूम्स के साथ बढ़ रहा है। और यहां पर टीवी पे, सोशल मीडिया पे एकदम इस कंपनी के बारे में मालूम नहीं क्या क्या हो रहा है, कोई नया ड्रग मिल गया या कुछ यूएसएफडीए का नया कोई अप्रूवल आ गया, everyone is very very happy. लेकिन अगर आप एक चीज समझने की कोशिश करो, एग्जिस्टिंग ट्रेंड यहां पर देखने की कोशिश करो, एग्जिस्टिंग ट्रेंड क्या है? एग्जिस्टिंग ट्रेंड जो है वो लोअर टॉप लोअर बॉटम्स बना रहा है, इसका मतलब एग्जिस्टिंग ट्रेंड डाउन ट्रेंड है। डाउन ट्रेंड में जब तक आपको मल्टीपल कंफर्मेशन नहीं मिले, आप लॉन्ग नहीं कर सकते। अभी तक यहाँ पर ट्रेंड का स्ट्रक्चर ही चेंज नहीं हुआ है, आप यहाँ पर लॉन्ग कैसे करोगे, राइट। एमेचर्स जो हैं यहाँ पर खरीदेंगे, इस कैंडल पे खरीदेंगे, इस कैंडल पे खरीदेंगे, वॉल्यूम्स देख के खरीदेंगे, और उसके तुरंत बाद आप देखो कि क्या होगा, यहाँ पर ये जो है डोजी बनना शुरू हो जाएगा। मतलब कि यहाँ पर फॉलो थ्रू नहीं मिल रहा है, फॉलो थ्रू नहीं मिल रहा है। Smart money होगा ना, सर्राटे से मार्क ऊपर लेके जाएगा। अगर इसमें तो ट्रू बाइंग आएगी तो सर्राटे से ऊपर लेके जाएगा, लेकिन यहां पर आप देखो कैंडल में फॉलो थ्रू आपको नहीं मिला। इसका मतलब कि भाई इसमें आप ही इंटरेस्टेड थे खरीदने के लिए इसको, इसमें कोई इंटरेस्टेड नहीं था। और ये, लेकिन एक बात बताओ, क्या अभी आपको जो सेलिंग केस दिखाई दे रहा है? अभी सेलिंग केस ये नहीं दिखाई दे रहा है। वी विल वेट, ये भाई ये सपोर्ट को तोड़े, we will wait for it. लेकिन आपको यहां पर यह पता लग रहा है कि जो मूव थी, राइट, जो यहां पर आपने देखा मूव, जो यहां पर आपने देखा मूव इस वॉल्यूम्स के साथ, इस वॉल्यूम के साथ वो मूव जो है यहां पर स्टॉल हो गई, यहां रुक गई और हम रेडी हो गए। हमने तो यहां खरीद लिया, हम रेडी हैं, और हमने ये भी प्लान किया कि अगर ये रीटेस्ट करेगा तो हम वापस खरीदेंगे। लेकिन यहां पर देखो हुआ क्या, ये सपोर्ट लेवल को वापस ये कैंडल तोड़ती है, ये सपोर्ट लेवल वापस टूटता है। जैसे ही ये सपोर्ट लेवल टूटता है, आप ये समझ लेना कि भाई जो Smart Money है उसको मंजूर नहीं है प्राइस जाना, और ये जो फॉल्स ब्रेकआउट करके आपको बना लिया गया है एक ट्रैप, आपको मामू बना लिया है इन्होंने, और यहां पर हो गया आप ट्रैप। तो आप अपनी एंट्री जो है यहां पर इस कैंडल के नीचे अपनी एंट्री रख सकते हैं, और वो वाला कैंडल जो सपोर्ट लाइन के ठीक ऊपर बंद हुआ वहां पर आप अपना एसएल रख सकते हैं and you can initiate a short entry. देखिए सेल बिलो द कैंडल, ये जो फॉल्स ब्रेकआउट वाला कैंडल है उसके नीचे आप सेल करोगे, उसके नीचे आप सेल करोगे, और जैसे ही जैसे जो कैंडल लास्ट स्विंग के ऊपर या इस लास्ट रेजिस्टेंस के ऊपर था वो वाला कैंडल आपका स्टॉप लॉस होगा। तो देखिए यहां पर बहुत जल्दी बहुत फास्ट जो है आपको टू इस टू वन का ट्रेड बहुत आसानी से बहुत फास्ट मिल जाएगा। तो यहां पर आप क्या हुआ, यहां पर आप मानसिकता समझिए, प्राइस की मानसिकता समझिए, यहां पर क्या हो रहा है। सबसे पहले तो प्रिवेलिंग ट्रेंड को देखिए। जनरली हमारे साथ यही भूल होते हैं कि हम प्रिवेलिंग ट्रेंड को देखते ही नहीं है, हम इस ट्रेंड को कोई तवज्जो देते ही नहीं है। हमें तो बस जो बता दिया मीडिया ने हम वो करना शुरू कर देंगे, राइट। और उसके बाद जो थोड़ी सी टूटी फूटी टेक्निकल्स हम जानते हैं वो हम यहाँ लगा लेते हैं। यहाँ पर वॉल्यूम है, यहाँ पर ये फलान कैंडल बना है, यहाँ पर ये ढिमका कैंडल बना है, ये सब कर करके राइट हम अपने आपको बलि का बकरा बनाते हैं। किसके लिए? Smart Money के लिए।
तो ये प्रिवेलिंग ट्रेंड में हम लोगों ने इसको शॉर्ट किया। This is called false breakout. यहां पर देखिए क्या हुआ, सेम सेम चीज यहां पर है। और देखिए ये सब चार्ट आप, आप ये सब, ये जो पावर पॉइंट है ना, ये आपको बकायदा एकदम बिल्कुल मिल सकती है। कैसे मिल सकती है, आपको क्या करना है, आपको सिर्फ हमारा ये जो video है शेयर कर देना है। कहाँ शेयर करना है, बहुत सारे व्हाट्सएप ग्रुप में, टेलीग्राम ग्रुप में, फेसबुक पे, लिंक्डइन पे, ट्विटर पे, कहाँ नहीं हो आप, राइट। आपको ये video शेयर करना है अपने मित्रों के साथ या आप इन ग्रुप्स में शेयर करिए। और आप हमारे इस नंबर पे nine seven four eight one seven double three double three इस नंबर पे एक व्हाट्सएप कर दीजिए कि भाई मैंने आपका ये video शेयर कर दिया है स्क्रीनशॉट देकर। तो हमारा ये जो बंदा ये नंबर लेके बैठा है आपको ये प्रेजेंटेशन दे देगा या आपको हमारा एक लिंक दे देगा जहां पर ये प्रेजेंटेशन आपको मिल जाएगी। तो वहां से ये प्रेजेंटेशन डाउनलोड करिएगा, अपने पास रखिएगा और इस प्रेजेंटेशन पे खासम खास ध्यान दीजिएगा, राइट। तो यहां पर भी देखिए क्या हुआ, सेम सेम फॉल्स ब्रेकआउट। अब सबसे पहले आप कभी भी कोई भी स्टॉक खरीदते हैं तो सबसे पहले आपको क्या करना है, आपको उसकी ट्रेंड की स्टडी करनी है। यहां पर ट्रेंड क्या बना रहा है, लोअर टॉप लोअर बॉटम। देखिए lower top lower bottom, lower top lower bottom, lower top lower bottom. तो यहां पर ट्रेंड डाउन है, राइट। अब आप देखते हो कि ट्रेंड जो है डाउन ट्रेंड है, फिर ये जो सपोर्ट है, ये जो सपोर्ट एरिया के ऊपर प्राइस आ गई, यहां पर ब्रेकआउट हो गया। हमने देखा वॉल्यूम्स भी बहुत अच्छी है ब्रेकआउट पे, कन्विक्शन आ गया। लेकिन, लेकिन हम ये भूल गए कि यहां पर ट्रेंड डाउन है। यहां पर ये जो, ये जो बाइंग आई है, ये जो बूस्टर मिला है, ये ट्रैप हो सकता है, सौ में सौ प्रतिशत ट्रैप हो सकता है। तो हम क्या करते हैं, यहां पर हम फंस जाते हैं। और यहां पर देखिए क्या हुआ, जैसे ही प्राइस यहां पर इस सपोर्ट लेवल के ऊपर आई, यहां पर आप कैंडलस्टिक देखो ना, यहां पर ये शूटिंग स्टार कैंडलस्टिक बनने लग गए, यहां पर जो है प्राइस जो है वो स्टॉल हो गई, यहां पर जो स्टॉल होने लग गई प्राइस, यहां पर फॉलो थ्रू नहीं मिला बाइंग को, और फाइनली इस सपोर्ट एरिया को प्राइस तोड़ती है। जैसे ही तोड़ती है इस सपोर्ट एरिया को, आपकी एंट्री जिस कैंडल से टूटता है उस कैंडल के नीचे बन जाता है और आपका stop loss just last candle above the support area बनता है। एंड then आप देखिए टू इज टू वन का risk reward ratio, three is to one का रिस्क रिवॉर्ड रेशियो आपको आसानी से मिल जाता है। ये पॉसिबल किस लिए है, क्योंकि आप एग्जिस्टिंग ट्रेंड डायरेक्शन में ट्रेड कर रहे हो, ट्रेंड डायरेक्शन में ट्रेड कर रहे हो। तो ये होता है फॉल्स ब्रेकआउट, और इस तरह से आप जो है फॉल्स ब्रेकआउट को ट्रेड कर सकते हैं। अब यहां पर देखिए सिमिलरली सेम फंक्शन है, आईसीआईसीआई बैंक का चार्ट है, और ये सब देखिए सब नामी कंपनीज है और ये सब नामी चार्ट है। मैं कोई ऐसे बेनामी कंपनी या कोई आपके साथ माइक्रो कैप मिड कैप जिसमें वॉल्यूम्स नहीं होते हैं उनकी बात नहीं कर रहा हूं, मैं बाकायदा बड़े स्टॉक्स की बात कर रहा हूं, बड़े शेयर्स की बात कर रहा हूं जिनमें भरपूर वॉल्यूम होता है, जिनमें भरपूर trading होती है, राइट। यहां पर देखिए higher top higher bottom higher top higher bottom बना रहा है, और यहां पर देखो क्या कर रहा है, यहां पर ये सपोर्ट टूट रहा है, सपोर्ट टूट रहा है। जैसे ही ये सपोर्ट टूटेगा आप तो सेल करने के लिए कूदोगे, राइट, आप तो यहां सेल करने के लिए कूदोगे। और यहां पर पक्का मैं आपको गारंटी के साथ बोल सकता हूं, कुछ ना कुछ मीडिया में अंड संड खबर या कुछ ना कुछ बैंकिंग को लेकर अंड संड कुछ यहां पर पक्का रिलीज हुआ है, उसके वजह से ये जो है थोड़ा फ्यूल आउट हो जाता है और लोग क्या करते हैं, यहां पर सेल करते हैं। जैसे ही आपने सेल किया, आप देखते हो नेक्स्ट कैंडल में तो आपको फॉलो थ्रू मिला ही नहीं, सेलिंग की फॉलो थ्रू मिली ही नहीं, और प्राइस जो है यहां से ऊपर की तरफ बाउंस खाती है। Now this, जैसे ही ये आपका कैंडल जो है आपकी एंट्री कैंडल बन जाएगी और ये जो कैंडल है लास्ट कैंडल, ये आपका एसएल बन जाएगा, राइट। और प्राइस देखिए ऊपर की तरफ बाउंस खाते हैं, three is to one, four is to one का रिस्क रिवॉर्ड रेशियो आराम से मिल सकता है। यहां पर कैच, सबसे इंपॉर्टेंट कैच ये है कि you are trading with the trend, you are not trading against the trend. और ये जो है this is just a blip, right. Existing trend में जब आप ट्रेड करते हो तो ये जस्ट एक ब्लिप है, जस्ट एक ट्रैप है, जस्ट एक फॉल्स ब्रेकआउट है या ब्रेकडाउन है। तो ये बहुत बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। यहां पर फॉल्स ब्रेकडाउन हुआ है, फॉल्स ब्रेकडाउन हुआ है, फॉल्स आपको फंसाने के लिए। तो अब नेक्स्ट टाइम से जब भी आप कोई भी इस तरह का फॉल्स ब्रेकआउट देखो या ब्रेकडाउन देखो, सबसे पहले आपका ध्यान होना चाहिए ट्रेंड पे कि ट्रेंड क्या कर रही है, क्या ट्रेंड से हमें इंपॉर्टेंट वो सिग्नल मिल रहे हैं जो आपको बता रहा है कि ट्रेंड जो है वो चेंज हो गया है। अगर नहीं, then आप ये समझ के रखो कि ये पक्का आपका ट्रैप हो रहा है। ओके, नेक्स्ट देखिए, अब हम फेक आउट की बात करते हैं। अभी हम लोगों ने ब्रेक फॉल्स ब्रेकआउट की बात करी, अब हम फेक आउट की बात करें। देखिए ये अलग चीज है, ये अलग चीज है। Fake out is a different thing and breakout is a different thing. Right, fake out में हम, ब्रेकआउट में हम लोगों ने क्या देखा, फॉल्स ब्रेकआउट में हम लोगों ने देखा कि ट्रेंड के डायरेक्शन के अगेंस्ट में ट्रेड होता है और फिर जो है वो उस डायरेक्शन में वापस चल जाता है। फेक आउट थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स चीज है, लेकिन मेरे ख्याल से फेक आउट जो है is one of the most potent signal. यहां पर देखिए, जैसे हमने देखा कि कई बार क्या होता है, हमारी एनालिसिस बहुत करेक्ट होती है। यहां पर हम लोग, यहां पर देखिए जो, जो ट्रेडर्स थे बेचारे, उनकी एनालिसिस गलत थी, उनकी एनालिसिस गलत थी, है ना, इसीलिए वो फंस गए। लेकिन कई बार क्या होता है ना भाई, हमारी एनालिसिस सही होती है और हमको लगता है कि ये जो एक स्टॉक है, ये जो स्टॉक है ये ब्रेकआउट हुआ और आपको लगता है, आपकी एनालिसिस एकदम सही है, आपको लगता है कि ये जेन्युइन ब्रेकआउट है, लेकिन क्या होता है, प्राइस जो है इस तरह से नीचे जाती है और आपको स्टॉप आउट कर देती है और फिर इसी डायरेक्शन में ऊपर की तरफ चले जाती है। भाई आपका जो एनालिसिस था वो एकदम सही था, लेकिन यहाँ पर वो Smart Money को और जो है बाय करनी थी, उन्हें और खरीदना था ये, तो इसने Smart Money ने यहाँ पर फेक आउट किया। आपको जबरदस्ती आपकी एनालिसिस सही होने के बावजूद भी आपको यहाँ पर फेक आउट किया, आपके साथ धोखाबाजी करी और आपको फंसाकर फिर ट्रेड आपके डायरेक्शन में जाता है। ये बहुत बार होता है, ये हमारे साथ भी होता है और आपके साथ बहुत बार होता होगा। This is called fake out. ये अलग है, फॉल्स ब्रेकआउट से अलग है। अब इसको कैसे पहचाने, इसमें एक बहुत ही बहुत ही इंपॉर्टेंट सिग्नेचर होता है जिससे आप पहचान सकते हो कि ये फॉल्स ब्रेकआउट है कि नहीं है, और इसको कैसे ट्रेड करें ये हम देखेंगे। तो पहले तो ये समझना जरूरी है कि ये फेक आउट क्या होता है। फेक आउट ट्रैप जो Smart Money करती है, राइट। हम जानते हैं कि Smart Money करती है क्योंकि उन्हें भाई खरीदना है अभी, और उनको खरीदने के लिए सेलर चाहिए, और वो जानबूझकर यहां पर प्राइस को रिग करते हैं, जानबूझ के प्राइस को यहां पर ये वापस इस, इस, इस लेवल में घुसाते हैं, गिराते हैं, क्योंकि आपकी एनालिसिस सही होने के बावजूद भी आपको शेक आउट करे या आपको फेक आउट करे। तो ये होता है फेक आउट। अब हम देखेंगे कि इसको कैसे ट्रेड किया जा सकता है और इसको कैसे पहचाना जा सकता है। उससे पहले फ्रेंड्स, ये हमारे कुछ मास्टर traders के कुछ प्रॉफिट स्क्रीनशॉट्स हैं जो उनको लास्ट वीक में जो उनको फायदा हुआ है। आ, ये हमारा मास्टर ट्रेडर प्रोग्राम है। अब हमारा मास्टर ट्रेडर प्रोग्राम क्या है, हमारा मेंटरशिप प्रोग्राम है, जहां पर हम आपके साथ इन डेप्थ technical analysis की बात करते हैं। मोर देन 120 आवर्स का प्रोग्राम है जहां पर प्राइस एक्शन को बहुत इन डेप्थ में हम आपके साथ डिस्कस करते हैं। छोटी से छोटी प्राइस एक्शन की बारीकी आपके साथ डिस्कस करते हैं। मोमेंटम एनालिसिस करते हैं जहां पर आरएसआई बहुत इन डेप्थ में आपके साथ डिस्कस होता है। मार्केट ब्रेथ की एनालिसिस होती है, और उसके बाद हम अपनी strategies trading जो होती है, स्ट्रैटेजी होती है, वो आपके साथ डिस्कस करते हैं कि कैसे आप एक शॉर्ट टर्म स्ट्रैटेजी बना सकते हो, कैसे आप मीडियम टर्म स्ट्रैटेजी बना सकते हो, कैसे आप लॉन्ग टर्म स्ट्रैटेजी बना सकते हो। शॉर्ट टर्म स्ट्रैटेजी जो 5 से 10% का क्विक प्रॉफिट लेना है, मीडियम टर्म जो होता है 20 एक परसेंट का क्विक प्रॉफिट लेना है, और लॉन्ग टर्म स्ट्रैटेजी जहां होता है जहां पर हम multi bagger type of stocks आप किस तरह से पहचान सकते हो technical analysis को यूज करके, उस पर हम फोकस करते हैं। तो 120 घंटे का इन डेप्थ ये प्रोग्राम होता है जहां पर आपकी मेरे साथ लाइव सेशंस भी होती है। यहाँ पर हम आपके साथ लाइव सेशंस भी करेंगे आपके डाउट, आपकी क्वेरीज को रिजॉल्व करने के लिए। हमारी यहाँ पर कम्युनिटी भी है जहाँ पर हमारे मेंबर्स हैं, हमारे मेंटीज हैं, तो आप उनके साथ भी डिस्कशन कर सकते हैं। वहाँ पर भी बहुत सारी डिस्कशंस होती है, बहुत सारी ब्रेनस्टॉर्मिंग होती है, बहुत सारी लर्निंग होती है। और फाइनली ये पूरे प्रोग्राम को करने के बाद हमारा ये आशा होता है, हमारी ये एक्सपेक्टेशन होती है कि आप जो मिस्टेक्स कर रहे हो, आप जो भूल कर रहे हो stock market में, वो आपकी एकदम कम हो जाएगी और धीरे-धीरे आपकी जब भूल कम होती है, आपकी मिस्टेक्स कम होती है, ग्रेजुअली आपके प्रॉफिट्स बनना शुरू हो जाते हैं। लेकिन एक डिस्क्लेमर मैं दे दूं, कोई भी प्रोग्राम जो है वो आपको प्रॉफिटेबल नहीं बना सकता। ऐसा नहीं है कि अगर आप ये हमारा मेंटरशिप प्रोग्राम ज्वाइन करोगे तो आप जो है नेक्स्ट दिन से पैसा कमाना शुरू कर दोगे या नेक्स्ट दिन से प्रॉफिटेबल हो जाओगे। नहीं, ऐसा नहीं है। एफर्ट हम लोगों ने बहुत एफर्ट डाला है, हम लोग बहुत एफर्ट डालते हैं, हम अपने मेंटीज के साथ बहुत मेहनत करते हैं, लेकिन साथ ही साथ आपको को भी रेसिप्रोकेट करना पड़ेगा। ताली एक हाथ से नहीं बजती है, तो आपको भी इक्वली मेहनत करनी पड़ेगी इस प्रोग्राम में। फर्स्ट थ्री मंथ्स जो होती है वो एग्रेसिव आपको मेहनत करना पड़ता है। जैसे हम आपको बताते हैं उस तरह से आपको वो बुक्स रीड करनी पड़ती है, जिस तरह से हम बताते हैं उस तरह से आपको चैप्टर्स देखने पड़ते हैं, उस तरह से प्रैक्टिस करनी पड़ती है, और फिर धीरे धीरे जो होता है तीन महीने के बाद आपको रिजल्ट्स जो है वो विजिबल होना शुरू हो जाते हैं। तो अगर आप मेहनत करने को तैयार है, अगर आप उस तरह का टाइम देने को तैयार है, एफर्ट देने को तैयार है, तो आप इस प्रोग्राम को देख सकते हैं। लाइक दिन में कम से कम दो घंटे, two hours every day, right. ये हम लोगों की मिनिमम रिक्वायरमेंट होती है। टू आवर्स आप कभी भी दो। तो अगर if you are ready to put in this time then आप ये प्रोग्राम को देख सकते हो। Otherwise please do not waste your money, please do not waste your time. उसके अलावा फ्रेंड्स हमारे ये शॉर्ट प्रोग्राम्स हैं, शॉर्ट प्रोग्राम्स ये सेल्फ लर्निंग प्रोग्राम्स होते हैं। तो ये अल्टीमेट प्राइस एक्शन का प्रोग्राम है, बहुत लोग ले रहे हैं इस प्रोग्राम को, बहुत लोग पसंद कर रहे हैं और बहुत लोग इस प्रोग्राम को लेकर मास्टर ट्रेडर में आ जाते हैं। और ये हमारा आरएसआई का प्रोग्राम है, ये भी बहुत अच्छा प्रोग्राम है। आप लोग सब जानते हैं कि आरएसआई मैंने एंड्रू कार्डवेल से सीखा था, वो मेरे गुरु हैं थे, आ, तो उनका आशीर्वाद सदैव हमारे ऊपर रहे जहाँ पर भी वो हो। तो ये आरएसआई है। तो ये हमारा दो प्रोग्राम जो है बहुत बहुत फेमस प्रोग्राम है और इससे भी आपको बहुत ज़्यादा क्लैरिटी मिलेगी। साथ ही साथ अगर आप ऑप्शन ट्रेड करना चाहते हो तो हमारा ये ऑप्शन का प्रोग्राम भी। तो अगर ये प्रोग्राम लेकर आप एक महीने के अंदर मास्टर ट्रेडर में अपग्रेड कराते हो तो इस प्रोग्राम में जो आपने इन्वेस्टमेंट की है वो हम मास्टर ट्रेडर में एडजस्ट कर देंगे, राइट। तो ये प्रोग्राम भी बहुत लोग ले रहे हैं, अल्टीमेट प्राइस एक्शन प्रोग्राम, और बहुत लोगों को बहुत फायदा हो रहा है और बहुत लोग जो है हमारे मास्टर ट्रेडर में अपग्रेड हो रहे हैं। तो आगे बढ़ते हैं। देखिए ये फेक आउट है। अब देखिए मैंने यहाँ पर ड्राइंग बनाई है, ये फेक आउट है। आपकी एनालिसिस बिल्कुल सही है, आपने एनालिसिस करी ब्रेकआउट की, यहां पर ब्रेकआउट हुआ, आपकी एनालिसिस एकदम सही है। फॉल्स ब्रेकआउट में आपकी एनालिसिस गलत होती थी, यहां पर आपकी एनालिसिस सही है, आपने सही अपना एनालिसिस किया और आपने इस ब्रेकआउट पे सही खरीदा, राइट। लेकिन, लेकिन Smart Money जो है या जो बड़ा प्लेयर है उसको और खरीदना है, और खरीदना है, उसके पास और ऑर्डर्स हैं, तो वो क्या करेगा, अब उसको खरीदने के लिए चाहिए सेलर्स। तो वो क्या करता है ना, यहां पर जानबूझ के जो प्राइस को है ना कुछ समय के लिए वापस नीचे गिराता है, कुछ समय के लिए वापस नीचे गिरा था। तो समझिए उसके पास अगर एक लाख शेयर है, दस लाख शेयर है, तो यहाँ पर क्या करेगा ना, वो दो लाख शेयर एक बार बेचेगा। ये ब्रेकआउट के बाद ना वो दो लाख शेयर वापस बेचेगा और यहाँ पर सेलिंग आने की वजह से ये प्राइस जो है वापस नीचे जाएगी। जैसे ही नीचे जाएगी, हम जनरली एज ए ट्रेडर घबरा कर हम जानते हैं कि ब्रेकआउट फेल हो जाएगा तो हम अपना यहाँ पर एग्जिट कर देंगे। और हमारे एग्जिट करने के बाद वो बंदा जो है वापस बाई करेगा और फाइनली प्राइस जो है इस रेजिस्टेंस से निकलेगी और रॉकेट की तरह ऊपर जाएगी। जब आप थोड़े दिन के बाद चार्ट देखोगे तो आप दुखी हो जाओगे कि अरे भैया यार यहाँ पर तो मैंने ठीक ही बाई किया था, मेरी एनालिसिस तो हंड्रेड परसेंट करेक्ट थी। आपकी एनालिसिस करेक्ट है, आपकी कोई भी गलती नहीं है, गलती है इस Smart Money की, जो भाई इसको और चाहिए, गिव मी मोर, दिल मांगे मोर, थोड़ा और, right. And this is why they play this game. तो अब इससे बचने का तरीका क्या है? इससे बचने का तरीका कुछ नहीं है। इससे बचने का तरीका यही है कि आपको ये स्टॉक को अपनी वॉच लिस्ट में रख के रखना पड़ेगा और जब ये फाइनली ब्रेकआउट देगा तो आपको खरीदना पड़ेगा। लेकिन इसका एक सिग्नेचर है जो मैं आपके साथ डिस्कशन, डिस्कस करूंगा, स्पेशल सिग्नेचर है जो हम डिस्कस करेंगे आपके साथ, जिससे आपको पता चल जाएगा कि ये फेक आउट है कि नहीं है। तो यहां पर देखिए वही साइकोलॉजी जो मैंने अभी आपके साथ डिस्कस किया था पीछे में, कि जानबूझकर, जानबूझकर वो थोड़ा सा अपना पोर्शन सेल करेगा, हमें बाहर निकालेगा और फिर बाद में हमारे डायरेक्शन में, हमारी एनालिसिस करी हुई डायरेक्शन में प्राइस ब्रेकआउट होगी और ऊपर की तरफ चली जाएगी। तो यहां पर देखिए ये लिटरेचर सब आप पढ़ लीजिएगा, राइट। तो यहां पर देखिए क्या हुआ, और ये सब देखिए फ्रेंड, जैसे मैंने कहा कि सब पॉपुलर चार्ट है, इंडसइंड बैंक का चार्ट है, डेली चार्ट। यहां पर देखिए क्या हो रहा था, प्राइस नीचे की तरफ आती है और यहां पर देखिए ये ब्रेकआउट होती है, बहुत स्ट्रॉन्ग कैंडल के साथ, अच्छी वॉल्यूम्स के साथ ब्रेकआउट होती है। अब जैसे ये ब्रेकआउट होती है, हम लोगों को अंदाजा लग जाता है कि ये स्टॉक जो है हमारी, हमारी जो एनालिसिस है वो सही है और हम जो है यहाँ पर ब्रेकआउट पे इसको बाई कर लेंगे और इस ब्रेकआउट के नीचे, कैंडल के नीचे जनरली स्टॉप लॉस रखाएंगे जो कि नॉर्मल है, राइट। तो हमने क्या देखा, हमने यहाँ पर खरीद लिया, राइट, एकदम सही। दूसरे दिन, तीसरे दिन में आप देखोगे जैसे ही हमने खरीदा, ये ब्रेकआउट जो है वो फेल हुआ और प्राइस जो है नीचे जाकर इसके लोअर एंड को टच करके वापस आपको स्टॉप आउट कर देती। आप स्टॉप आउट कर देते हो, आप इसको हटा देते हो अपने वॉच लिस्ट से, आप स्टॉप आउट हो गए, मेरे को देखना ही नहीं है, मैं दूसरे स्टॉक को देखूंगा। कुछ दिनों के बाद आप देखते हो कि ये जो है आपकी एक्सपेक्टेड डायरेक्शन में ब्रेकआउट होकर आपका ट्रेड जो लेने वाला था उस डायरेक्शन में ब्रेकआउट होकर आगे चला गया। ये होता है फेक आउट। यहां पर आपको वो फेक आउट कर दिया।
तो इसका क्या करना है आपको, इसका कोई उपाय नहीं है फ्रेंड्स, इसको आपको अपने वॉच लिस्ट में रखना पड़ेगा। इसको आपको अपने, क्योंकि कोई नहीं बता सकता कि ये फेक आउट है कि ये इस तरह से नीचे चला जाएगा, वो भी हो सकता है। लेकिन एक सिग्नेचर मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा, वॉट एवर इट इज, आपको अपने वॉच लिस्ट में रखना है इसको। तो आपके वॉच लिस्ट में रहेगा, तो जब ये यहां पर ब्रेकआउट देगा और आप वो सिग्नेचर रीड करोगे जो मैं डिस्कस करूंगा, तो आपको, आपको एक थोड़ी सी प्रोबेबिलिटी ज्यादा मिलेगी ये समझने के लिए कि this is a genuine fake out, और ये जो ब्रेकआउट होने वाला है अब असली और ट्रू ब्रेकआउट होगा। यहां पर भी देखिए सेलिंग में भी ऑलमोस्ट सेम थिंग होती है। सेलिंग, सेलिंग में भी आपने, भाई देखिए ये जेएसडब्ल्यू स्टील, भाई आपने बहुत सही एनालिसिस करी और ये प्राइस ब्रेकआउट हुआ, आपका एनालिसिस बहुत सही था, बहुत सही था आपका एनालिसिस। लेकिन जैसे ही कुछ दिनों के बाद वापस प्राइस ऊपर की तरफ जाती है और आपको स्टॉप आउट कर देती है। भाई आपने यहां पर सेल करेंगे तो आप ऑफकोर्स इस लेवल के ऊपर स्टॉप लॉस रखोगे, आपको स्टॉप आउट कर देती है और आप निराश हो जाते हो कि भाई ये तो आ, मेरे को स्टॉप आउट कर दिया, आ, हो सकता है कि मेरी भूल है। लेकिन दूसरे ही पल, right, the price again moves into your direction, आपके डायरेक्शन में वापस जाती है। आपकी एनालिसिस एकदम सही थी यहां पर, ये आपको फेक आउट किया, आपको बेवकूफ बना दिया, क्योंकि वो Smart Money को यहां पर ज्यादा बे, उन्होंने यहां पर वो जो प्राइस, प्राइस ऊपर कौन लेके जाएगा, वही ऊपर लेके जाएंगे फंसाने के लिए। वो नहीं चाहते कि आप भी उनके साथ यहां पर शामिल हो। तो अगर उन्होंने यहां पर, यहां पर उन्होंने अगर हजार लॉट बेचे हैं तो वो क्या करेंगे, 200 लॉट यहां पर खरीद लेंगे वापस, और 200 लॉट यहां पर खरीदेंगे तो प्राइस हल्का सा ऊपर की तरफ पुश मारेगा। तो अगर आपने उनके हजार लॉट के सामने आपने अगर एक लॉट यहां पर बेचा है तो आपका तो भैया यहां पर स्टॉप लॉस खा गया, और उसके बाद प्राइस जो है वापस नीचे। भाई आपका ये स्टॉप लॉस खाया तो आपने ये स्टॉप लॉस खाया तो इसका मतलब आपने बेचा हुआ माल बाई किया, इसको कौन खरीदा, इसको इसने सेल कर दिया वापस। भाई आपको इसने ही सेल किया, नीचे short selling, fake out, right. आपके डायरेक्शन में प्राइस ब्रेकआउट होती है लेकिन फेक आउट। यहां देखिए, यह trend continuation, Aarti industries trend continuation में क्या हुआ, प्राइस ऊपर की तरफ जा रही थी और यहां से प्राइस जो है ब्रेकआउट होती है। नाउ यू आर रेडी, आप, आप बहुत सही है कि भाई मेरा एनालिसिस राइट है, आपका जो स्माइली फेस आ जाता है, मेरा एनालिसिस राइट है। लेकिन दूसरे ही पल ये बंदा क्या करता है, आपके एनालिसिस, आपके स्टॉप लॉस को ट्रिगर कराकर आपको कर देता है दुखी।
और आप स्टॉप लॉस खा के आ जाते हैं बाहर, लेकिन कुछ दिनों के बाद ये रॉकेट की तरह ऊपर जाता है, रॉकेट की तरह ऊपर जाता है। आपकी एनालिसिस यहां पर सही थी, ये हो गया फेक आउट। देखिए, और ये जो पैटर्न है ये बहुत बहुत स्ट्रांग पैटर्न है, बहुत बहुत स्ट्रांग पैटर्न है, क्योंकि यहां पर जितने भी कमजोर दिल वाले बंदे हैं ना, सबको शेकआउट कर दिया है इसने। यहां पर real money, real smart money बैठी है। इस तरह का काम Smart Money ही करती है, क्योंकि उनको ही ज्यादा से ज्यादा खरीदना है, उनको ही ज्यादा से ज्यादा गेन करने हैं। इसीलिए आप देखो फेक आउट के बाद जाके नोटिस करो, बहुत सारे चार्ट्स पे आप जाके खोल के नोटिस करो कि फेक आउट के बाद जो मूव आती है वो कितनी स्ट्रांग मूव आती है, वो कितनी जबरदस्त मूव आती है। This is because of this reason, क्योंकि ये जो फेक आउट है वो Smart Money बनाती है, वो बड़े लोग बनाते हैं। ये प्रॉपर Smart Money सिग्नेचर है, राइट। तो how to trade the fake out, जैसे मैंने कहा कि भाई इसको ट्रेड, इसको ट्रेड करने का एक ही तरीका है कि आपको अपने वॉच लिस्ट में रखना है इसको, और अगर वो वापस सेटअप हो तो आप री एंटर कर जाएंगे। लेकिन जैसे मैंने कहा कि एक सिग्नेचर, एक स्पेशल सिग्नेचर होता है इन सब पैटर्न्स में जो आपको वापस री एंटर करने के लिए थोड़ा सा कॉन्फिडेंस देगा। आइए वो सिग्नेचर देखते हैं। देखिए जब भी फेक आउट होगा ना, देखिए यहां पर हमको एंट्री करनी है, ये फेक आउट का तरीका है भाई। ये फेक आउट हुआ यहां पर, राइट, प्राइस नीचे गई और यहां पर वापस आई, आप सीधा यहां पर एंटर अगेन कर लो, और कोई तरीका नहीं है इसका, इसका और कोई टिकरम नहीं है। यहां पर आपको बाई कर लेना है और आपको यहां पर। लेकिन अब आप पूछोगे सर क्या गारंटी है? ऑफ कोर्स हम तो ये, ये जाएंगे क्योंकि, क्योंकि भाई बोलते हैं ना कि एक बार हाथ जल जाता है तो फिर वापस हम बहुत संभल के सोच के उस जगह पर, क्या गारंटी है कि ये जेन्युइन है, क्या गारंटी है फेक आउट नहीं हो सकता है। सिग्नेचर समझने की कोशिश करिए, ये सिग्नेचर बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। फेक आउट होने के बाद, फेक आउट होने के बाद वो जो Smart Money है, जनरली ये जो नीचे वाला एरिया होता है ना, नीचे वाला जो सपोर्ट एरिया होता है उसको टच नहीं करता है, उसको ब्रीच नहीं करता है प्राइस। इस एरिया को प्राइस ब्रीच नहीं करेगी, और अगर इस एरिया को प्राइस ब्रीच नहीं कर रही है तो there is a high chance कि ये फेक आउट है। हाई चांस, श्योरिटी किसी चीज में भी नहीं है, stock market में तो श्योरिटी नाम का शब्द ही नहीं है। There is a high chance that it is a breakout. क्या आप ये देखिए, ये जो प्राइस वापस आपको फेक आउट करके रिट्रेस करेगी, ये जो प्राइस आपको फेक आउट करके रिट्रेस करेगी, ये नीचे वाले, नीचे वाले सपोर्ट जोन पे, नीचे वाले एरिया पे ये या तो जाएगी नहीं, और गई, गई तो ये इस एरिया को ब्रीच नहीं करेगी।
Look at this point, यहां पर भी वही चीज हो रहा है। जैसे मैंने कहा कि शॉर्ट में अगर आपको एंट्री करना है तो वही तरीका है, एंट्री करने का तरीका सेम। और जैसे मैंने कहा कि रिजल्टिंग मूव फेक आउट का बहुत बहुत स्ट्रांग होता है। देखिए रिजल्टिंग मूव बहुत बहुत स्ट्रांग होता है क्योंकि यहां पर Smart Money का गेम है। अब आपने ये अपना देखिए एनालिसिस सही किया, लेकिन आपको यहां पर शेक आउट कर दिया गया, आपको यहां पर फेक आउट कर दिया गया, आपको यहां पर बेवकूफ बना दिया गया। फिर यहां पर देखिए आपको शेक आउट करके प्राइस जो है रॉकेट की तरह पाताल में घुस जाती है और आप बाद में सर पटक के रोते हैं कि यार मैंने तो ठीक ही किया था, लेकिन ये क्या हो गया। तो लेकिन यहां पर देखिए वही Smart Money का सिग्नेचर ये है। आपको क्या करना है, आप कुछ नहीं कर सकते इसमें। वापस अगर प्राइस आपके डायरेक्शन में जाए, वापस अगर ट्रेड आपके डायरेक्शन में जाए तो आपको वापस री एंट्री करना है। भाई यहां पर एंट्री कर लो वापस, तो ये आपका स्टॉप लॉस होगा, और कोई तरीका नहीं है। लेकिन, लेकिन सिग्नेचर क्या है, कोई भी फेक आउट जो है वो अपने एक्सट्रीम जो उसका मूव है, एक्सट्रीम जो जोन है, राइट, उसको वापस टच नहीं करेगा। यहां पर देखिए ये फेक आउट होने के बाद प्राइस जो है ये अपने ऊपर वाले एक्सट्रीम लेवल पे टच नहीं करेगी, ऊपर वाले एक्सट्रीम लेवल पे टच नहीं करेगी मोस्ट ऑफ द टाइम। और यही एक सिग्नेचर होता है एक फेक आउट का कि this can be a fake out, this is an important signature. Mark करिएगा, किसी भी किताब में, कोई भी यूट्यूब वीडियो में किसी ने आपके साथ ये डिस्कस नहीं किया, मैं आपको गारंटी देता हूं this is a special signature. Fake out कराकर वो कभी अपने पिछले स्विंग के ऊपर जनरली नहीं लेके जाता है, तो इससे हम लोगों को एक कॉन्फिडेंस बिल्ड हो जाता है कि ये फेक आउट है, जनरली लेके नहीं जाएगा। तो this is a special signature. देखिए फेक आउट किया यहां पर, ध्यान से देखिए, फेक आउट किया यहां पर और प्राइस वापस नीचे गई। नाउ सी व्हाट, अपने एक्सट्रीम, ये इसका लोअर एक्सट्रीम है, एक्सट्रीम एरिया पे जनरली ये नहीं लेके जाएगा प्राइस को, यहीं लेके, क्योंकि इसका स्टॉप लॉस खुद का यहां पर लगा हुआ है ना, तो इस जगह पर वो प्राइस को नहीं लेके जाएगा। और उसके बाद जो रिजल्टिंग ब्रेकआउट होगा वो अच्छे वॉल्यूम्स के साथ होगा, अब अब एवरेज वॉल्यूम्स के साथ होगा। This is called fake out, this is the special signature fake out का। मजेदार किताब है, राइट। तो फ्रेंड्स आज का एपिसोड यहीं खत्म करते हैं। उम्मीद करता हूं आपको पसंद आया, आपने कुछ नया सीखा। अगले हफ्ते आएंगे, फिर नया कुछ सीखेंगे, नया कुछ देखेंगे। शेयर करना मत भूलिएगा। तब तक के लिए मैं Bharat Jhunjhunwala आप सबसे इजाजत मांगता हूं। Keep earning, keep learning, keep sharing. जय हिंद, जय भारत। Stay safe.